सुप्रभात बच्चों, प्यारे बच्चों, आज हम आठवीं कक्षा की पुस्तक वसंत भाग तीन के पाठ लाख की चूड़ियों का अध्ययन करेंगे। यह एक कहानी है। प्यारे बच्चों, इस कहानी में लेखक ने शहरीकरण और औद्योगिक विकास के कारण गाँव के उद्योगों के खत्म होने की तरफ़ इशारा किया है। औद्योगिकरण से गाँव के दुख को चित्रित किया है। प्यारे बच्चों, इस कहानी में लेखक ने गाँव के आपसी संबंधों को भी चित्रित किया है। यह कहानी एक छोटे बच्चे और बदलू काका की कहानी है। इस कहानी में गाँव के बारे में बताया गया है। तो प्यारे बच्चों, सभी बच्चे अपनी पुस्तक निकाल लेंगे और उसमें ध्यान से सुनेंगे। प्यारे बच्चों, इस पाठ में जो भी मुख्य बातें आती हैं, आप उसे पेंसिल के साथ अंडरलाइन करेंगे और उसे बाद में ध्यान से एक बार फिर से पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, पुस्तक में ध्यान दीजिए। पाठ का नाम है लाख की चूड़ियाँ। सारे गाँव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियाँ बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गाँव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहाँ से लौटता था तो मेरे पास ढेर सारी गोलियाँ होती रंग बिरंगी गोलियाँ जो किसी भी बच्चे के मन को मोह लेती थी। वैसे तो मेरे मामा के गाँव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, परंतु मैं उसे बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहा करता था, जैसा कि गाँव के सभी बच्चे उसे कहा करते थे। तो क्या था बच्चों कि वो बदलू काका को बदलू मामा न कहकर बदलू काका कहता था, लेकिन उसे मामा मामा कहना चाहिए था क्योंकि वो उसके मामा के गाँव का था। लेकिन सब बच्चे उसे बदलू काका कहते थे। इसी कारण से लेखक भी उसे बदलू काका ही कहते थे।
बदलू का मकान कुछ ऊँचे पर था। मकान के सामने बड़ा सा सहन था, जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष था, लगा हुआ था। सहन मतलब खाली जगह थी, आँगन था, और उसमें वहाँ पे एक नीम का पेड़ लगा हुआ था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्ठी दहकती रहती, जिसमें वह लाख पिघलाया करता था। सामने एक लकड़ी की चौखट पड़ी रहती थी, जिस पर लाख के जिस पर लाख के मुलायम होने पर वह उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार देता था। मतलब उनकी जो लाख होता है ना, पदार्थ होता है एक पदार्थ बच्चों, लाख तो उसकी वो पतली पतली तारे बना लेता था। उन तारों से फिर क्या बनाता था वो? चूड़ियाँ बनाता था। पास के चार छह विभिन्न आकार की बेलन नुमा मुंगेरियाँ रखी रहती, जो आगे से कुछ पतली और पीछे से मोटी होती थी। मतलब वो अपने पास में मुंगेरियाँ रखता था मतलब जो लकड़ी के टुकड़े रखता था, जो चूड़ियों के साइज़ होते थे। लाख की चूड़ी का आकार देकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता। तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियाँ बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। मतलब क्या करता बच्चों? पहले चूड़ियाँ बनाता था, फिर उन पे रंग रोगन करके उनको सजाता था। बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए पर बैठकर किया करता था। मचिया मतलब क्या होता है बच्चों? एक पीढ़ी मतलब पीढ़ी पे बैठ के किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसके हुक्का रहता था, जिसे वह बीच बीच में पीता रहता था। गाँव में मेरा दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास ही बीतता। वह मुझे लल्ला कह कर पुकारता था और मेरे पहुँचते ही मेरे लिए तुरंत एक मचिया मंगा देता। मैं घंटों बैठे बैठे उसे इस प्रकार की चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता। पूरा जोड़ा बना लेने पर वह उसे बेलन पर चढ़ाकर कुछ अक्षण चुपचाप, अक्षण मतलब कुछ समय चुपचाप देखता रहता, मानो वह बेलन न देखकर किसी नववधू की कलाई हो।
बदलू मनिहार था। मनिहार क्या होता है बच्चों? जो पहले चूड़ियाँ बनाते थे और चूड़ियाँ बेचते थे, उसे मनिहार कहते थे। चूड़ियाँ बनाना उसका पैतृक पेशा था मतलब उसका खानदानी पेशा था। पैतृक क्या होता है बच्चों? खानदानी, जो अपने दादा परदादा से हमें कोई काम मिले उसे पैतृक काम कहते हैं, पैतृक पेशा। पेशा मतलब काम था। और वास्तव में वह बहुत ही सुंदर चूड़ियाँ बनाता था। उसकी बनाई हुई चूड़ियों की खपत भी बहुत ही, बहुत थी। उस गाँव में तो सभी स्त्रियाँ उसकी बनाई हुई चूड़ियाँ पहनती ही थी। आसपास के गाँव के लोग भी उसे चूड़ियाँ ले जाते थे, परंतु वह कभी भी चूड़ियों को पैसे से न बेचता था। उसका अभी तक वस्तु विनिमय का तरीका था। वस्तु विनिमय क्या होता है बच्चों? वस्तु के बदले में वस्तु देना। पहले क्या करते थे गाँव के लोग बच्चों? सभी गाँव के हम भी, हमारे जो हमारे पूर्वज थे, हमारे दादा परदादा, तो क्या करते थे? वो सब वस्तु के बदले में वस्तु देते थे। मतलब ऐसे ही सामान को खरीदा और बेचा जाता था। जब वस्तु के बदले में वस्तु दी जाती है या ली जाती है तो उस उसे वस्तु विनिमय कहते हैं। मतलब वस्तुओं का व्यापार ऐसे ही होता था। जैसे किसी ने किसी को बाजरा दे दिया, गेहूँ ले ली, गेहूँ दे दी, चावल ले लिए, तो ऐसे करते थे। ये वस्तु विनिमय पद्धति थी बच्चों। और लोग अनाज के बदले उसे चूड़ियाँ ले जाते थे। बदलू स्वभाव में बहुत सीधा था। मैंने कभी भी उसे किसी से झगड़ते नहीं देखा। हाँ, शादी विवाह के अवसर पर वह अवश्य ही जीत पकड़ जाता था। जीवन भर चाहे उसे मुफ्त में चूड़ियाँ ले ले, परंतु विवाह के अवसर पर वह सारी कसर निकाल लेता था। आखिर सुहाग के जोड़े का महत्व ही और होता है। मुझे याद है, मेरे मामा के यहाँ किसी लड़की के विवाह पर जरा सी किसी बात पर बिगड़ गया था और फिर उसको मनाने में लोहे लग गए थे। मतलब लोहे लग जाना मतलब एक मुहावरा है। लोहे लग जाना मतलब पूरे जोर लग जाना, मतलब उसको मनाने में उसे पूरे जोर लगा दिए थे जो उनसे चूड़ियाँ खरीद रहा था। विवाह में इसी जोड़े का मूल्य इतना बढ़ जाता था कि उसके लिए उसे उसकी घरवाली को सारे वस्त्र मिलते, ढेरों अनाज मिलता, उसको अपने लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो मिलते सो अलग। तो प्यारे बच्चों, अब हम नेक्स्ट पेज पे आ गए हैं, ध्यान दीजिएगा। पेज नंबर सेवन। यदि संसार में बदलू को किसी बात से चीड़ थी तो वह थी कांच की चूड़ियाँ।
यदि किसी भी स्त्री के हाथों में उसे कांच की चूड़ियाँ दिख जाती तो वह अंदर ही अंदर कुड़ उठता था। मतलब अंदर ही अंदर उसे गुस्सा आता था बहुत ज़्यादा, चिढ़ता था मतलब कुड़ना, चिढ़ना, गुस्सा आना। कभी कभी तो वो दो चार बातें भी सुना देता था। मुझसे तो वह घंटों बातें किया करता, कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछता, कभी मेरे घर के बारे में और कभी यूँ ही शहर के जीवन के बारे में। मैं उससे कहता कि शहर में सब कांच की चूड़ियाँ पहनते हैं तो वह उत्तर देता, शहर की बात और है लल्ला। तो क्या लेखक क्या कहता था उसको, बदलू काका को, कि काका शहर में तो सब कांच की चूड़ियाँ ही पहनते हैं, गाँव में कम पहनते हैं। तो क्या कहता बदलू काका कि लल्ला शहरों की बात कुछ और है, वहाँ तो सभी कुछ होता है, वहाँ तो औरतें अपने मर्द का हाथ पकड़कर सड़कों पर भी घूमती हैं और फिर उनकी कलाइयाँ नाजुक होती हैं ना। तो वो क्या सफाई देता था बच्चों लेखकों की, वहाँ की औरतें नाजुक होती हैं, वो इसी वजह से कांच की चूड़ियाँ पहनती हैं। लाख की चूड़ियों को पहनने तो उनमें मोच ना आ जाए। वो कहता था कि उनकी जो शहरों की जो औरतें होती हैं वो नाजुक होती हैं और उस लाख की चूड़ियों को नहीं पहन सकती थी। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता। जिन दिनों उसकी गायें के दूध होता वह सदा मेरे लिए मलाई बचा कर रखता और आम की फसल में तो मैं रोज़ ही उसके यहाँ से दो चार आम खा आता। परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता था वह था कि वह लगभग रोज़ ही वह अतिरिक्त जिस कारण मुझे अच्छा लगता था वह रोज़ ही वह मेरे लिए एक दो गोलियाँ बना देता। मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टी में अपने मामा के यहाँ चला जाता और एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता। परंतु दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहाँ गया होऊँगा, तभी मेरे पिताजी की एक दूर के शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवधि तक मैं, अवधि क्या होता है बच्चों, समय, और उनके पापा की जो लेखक थे उनके पापा की बदली कहीं दूर हो गई थी और वो लंबे समय तक अपने मामा के गांव नहीं गया था। तो लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गांव न जा सका। तब लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियों में मेरी रुचि नहीं रह गई थी। अतः गाँव के होते हुए भी कई दिनों तक मुझसे बदलू का ध्यान न आया। इस बीच मैंने देखा कि गाँव के लगभग सभी स्त्रियाँ कांच की चूड़ियाँ पहने हैं। विरले ही हाथों में मतलब किसी किसी, विरले मतलब किसी किसी के हाथों में ही मैंने लाख की चूड़ियाँ देखी। तब एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा की छोटी लड़की आँगन में फिसल कर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ियाँ टूटकर उसकी कलाई में घुस गई। उसे खून बहने लगा। मेरे मामा उस समय घर पर न थे, मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान हो आया। मैंने सोचा कि उससे मिल आऊँ। अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वहाँ चबूतरे पर नीम के नीचे एक खाट पर लेटा था। नमस्ते बदलू काका, मैंने कहा। नमस्ते भैया, उसने मेरे नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया, परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर निहारता रहा। मैं हूँ जनार्दन काका। उसने बस क्या बताया अपना नाम लेखक ने? जनार्दन। मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियाँ बनवा कर ले जाता था। मैंने अपना परिचय दिया। परिचय मतलब अपना, अपने बारे में बदलू काका को सब कुछ बताया जो पहले वो बताता था। बदलू फिर भी चुपचाप रहा, मानो वह अपने स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा हो। और तब वह एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला बैठो, बहुत दिन बाद गाँव आए हैं। हाँ, इधर आना आना नहीं हो सका काका, मैंने चाय पर बैठे हुए उत्तर दिया। कुछ देर फिर शांति रही। मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, न तो मुझे उसकी मछिया ही नजर आई और न ही भट्ठी। आजकल काम नहीं करते काका, मैंने पूछा। नहीं लल्ला, काम तो कई साल पहले बंद है। मेरी बनाई हुई चूड़ियाँ कोई पूछे तब ना। गाँव में कांच का प्रचार हो गया है। वह कुछ देर चुप रहा, फिर बोला, मशीनी युग है न यह लल्ला, आजकल सब काम मशीन से होता है। खेत भी मशीन से जोते जाते हैं और फिर जो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, लाख में कहाँ संभव। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है। मैंने कहा, नाजुक तो फिर भी होता ही है लल्ला। कहते कहते उसे खांसी आ गई और वह देर तक खांसता रहा।
मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसकी आँख, उसके हाथों पर, माथे पर नसें उभर आई थी। जाने कैसे उसने मेरी शंका भांप ली और बोला, दमा नहीं है मुझे, फसली खांसी है। फसली खांसी कौन सी होती है बच्चों? मौसमी खांसी। जो मौसम बदलता है तो खांसी और जुकाम हो जाता है, वही उसको कहते हैं फसली खांसी। यही महीने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन में ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा। उसने अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी है। मैं देर तक सोचता रहा। इस मशीन के युग के जितने हाथ काट दिए, इस मशीनी युग ने जितने हाथ काट दिए, कुछ देर फिर शांति रही जो मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल अब कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात का विषय बदलते हुए पूछा। अच्छी है लल्ला, अच्छी है, उसे लहर कर उत्तर दिया और अंदर अपनी बेटी को आवाज़ दी, अरे रज्जो, लल्ला के लिए आज तो ले आ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, माफ़ करना लल्ला, तुम्हें आम खिलाना भूल गया था। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने दूंगा तुमको। मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद हो आए जब वह मेरे लिए मलाई बचा कर रखता था। गाय तो अच्छी है ना काका? मैंने पूछा। गाय कहाँ है लल्ला, दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में, डलिया मतलब बच्चों टोकरी में, डलिया क्या होता है बच्चों? टोकरी में, ढेर सारे आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खाऊंगा, मैंने कहा। वाह वाह, वह हंस पड़ा। शहरी ठहरे ना, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इससे चौगुने दाम, चार गुना, चौगुने क्या था बच्चों? चार गुना आम एक वक्त, वक्त मतलब समय, एक समय में खा जाता था। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी, लल्ला को चार पांच आम छाट कर दो, सिंदूरी वाले देना। सिंदूरी बच्चों इसकी किस्म होती है आम की, जो ऊपर से लाल होता है और नीचे से पीला होता है, ऊपर लाल होता है उसका मुंह, तो सिंदूरी आम होता है वो। देखो लल्ला कैसे हैं, इसी साल यह पेड़ तैयार हुआ है। रज्जो चार पांच आम अंजलि में लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए। अंजलि मतलब हाथों की अंजलि होती है बच्चों, हाथों में लेके मेरी ओर बढ़ा दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयाँ पर लाख की चूड़ियाँ बहुत ही फब रही थी। उसकी गोरी गोरी चढ़ाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत अच्छी लग रही थी। फब रही थी मतलब अच्छा लगना।
बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यही आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने पैसे मुझसे दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मैंने आम के लिए और खाकर, मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला गया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियाँ जैसा न था, आसानी से टूट जाए। तो प्यारे बच्चों, इसमें गांव और शहर के बारे में बताया गया है। शहर के औद्योगिकरण के कारण गांव के जो लघु उद्योग समाप्त हो रहे हैं, उनके बारे में जानकारी दी गई है। लेकिन गांव के लोग बड़े साहसी, बड़े अच्छे होते हैं और वो आखिरी दम तक इसमें लड़ते हुए दिखाई दिए गए हैं। तो प्यारे बच्चों, हमें भी परिस्थितियों से नहीं हारना चाहिए, हमें निरंतर संघर्ष करना चाहिए और जीवन में आगे बढ़ते रहना चाहिए। तो प्यारे बच्चों, ये कहानी यहीं पे समाप्त होती है। तो आपको ये कहानी बहुत अच्छी लगी होगी और इसकी जो मुख्य मुख्य बातें हैं बच्चों, उसे आप दोहराएंगे और उसे याद करने की कोशिश करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आज का दिन आपके लिए शुभ हो।